दोस्तों, अक्सर हम बॉलीवुड की फिल्मों में, हिंदी फिल्मों में देखते हैं कि हीरो आता है, हीरो गुंडों को मारता है, हीरो गुंडों को मारने के साथ साथ हीरोइन को तो ले जाता ही ले जाता है और बॉक्स ऑफिस की सारी कमाई भी लेकर जाता है। जी हाँ, हम सब लोग ज्यादातर जो है हीरो के हीरोइज्म को देखने के लिए सिनेमा घरों में जाते हैं, लेकिन नहीं, आज मैं rahul bhoj इस वीडियो में बात करूंगा उन विलन्स की जिन्हें देखने के लिए ऑडियंस बेकरार हुई और वो पहुंच गई सिनेमा घरों में। मतलब कि बेसिकली यहां पर Villain सब पर भारी है और Villain को देखने के लिए लोग जाते हैं और Villain ने ढेर सारे पैसे कमाए हैं बॉक्स ऑफिस पर। चलिए बात करते हैं एक एक ऐसी फिल्मों के बारे में जिसके विलन्स बहुत ज्यादा स्ट्रांग रहे, एकदम पावरफुल रहे और उन्होंने दर्शकों का ध्यान खींचा, उन्हें अपनी तरफ मतलब कि थिएटर में बुलाया। बात करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आती है फिल्म इस लिस्ट में, वो है darr. 1993 में shahrukh khan की एक फिल्म आई थी दोस्तों, जिसमें वो एक स्टॉकर बने थे, एक पागल प्रेमी आशिक बने थे जिनसे बहुत ज्यादा डर लगा था और वो बोलते थे I love you Kiran. इसने बॉक्स ऑफिस पर उस टाइम पे 93 में दोस्तों 10.75 करोड़ का ह्यूज बिजनेस किया था और ये बहुत अच्छी बात थी दोस्तों उस टाइम पे इतना बिजनेस करना। फिल्म में shahrukh khan का जो साथ दिया था जूही चावला ने दिया था, बहुत ही खूबसूरत लगी थी वो फिल्म में। और फिल्म में थे हमारे सनी पाजी, 2.5 किलो का हाथ वाले। फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर ट्रिमेंडस रिस्पॉन्स मिला था दोस्तों और फिल्म जो है shahrukh khan के जो करियर का माइलस्टोन बनकर उभरी थी। हार के जीतने वाले को ही बाजीगर कहते हैं। shahrukh khan ने जब ये डायलॉग बोला था दोस्तों बाजीगर में, सब लोगों ने तालियां बजाई थी सिनेमाघरों में। मुझे आज भी याद है जब मैं बचपन में छोटा था तब shahrukh khan की ये फिल्म देखने के लिए जब मैं सिनेमा घर गया था तो मैंने भी तालियां बजाई थी। इस फिल्म में उनके साथ ही हमारी प्यारी सी काजोल और शिल्पा शेट्टी का ये डेब्यू था बेसिकली shahrukh khan के साथ। तो इस फिल्म में shahrukh khan ने जो कैरेक्टर किया था वो आज तक याद रहता है दोस्तों। अब्बास मस्तान के डायरेक्शन में फिल्म बनी थी और बाजीगर के मेन जो कैरेक्टर था इसको पहले सलमान खान को ऑफर किया गया था दोस्तों। जी हाँ, और सलमान सर के साथ साथ इस ऑफर को जब सलमान जी ने रिजेक्ट कर दिया तो अक्षय कुमार को भी ऑफर किया था। दोनों हमारे जो सुपरस्टार्स हैं अक्षय सर और सलमान सर, दोनों ने ही रिजेक्ट कर दिया क्योंकि अपनी स्टार्टिंग डेज में वो इतना नेगेटिव कैरेक्टर जो ग्रे शेड लिए हुए हैं उसे परफॉर्म नहीं करना चाहते थे। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पे उस टाइम पे 7.8 करोड़ का ट्रिमेंडस बिजनेस किया था। एक महीने पहले, मतलब कि darr के एक महीने पहले ही बाजीगर रिलीज होती है दोस्तों, और इस फिल्म ने भी shahrukh khan की जिंदगी में एक नया माइलस्टोन सेटअप किया। वाह यार, shahrukh khan.
अगली जो फिल्म मेरे रडार पे आती है दोस्तों वो है 2012 की फिल्म agneepath. agneepath बेसिकली जो है पहले अमिताभ बच्चन जी की फिल्म आई थी। अमिताभ बच्चन जी को इस फिल्म के लिए दोस्तों बेस्ट एक्टर का नेशनल अवार्ड मिला था। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डूम्ड हो गई थी, फिल्म को बहुत ही कम लोगों ने देखा था और अप्रिशिएट बिल्कुल नहीं किया था। लेकिन उसका दोस्तों दोबारा से रीमेक बनता है और, और बेसिकली उसमें ऋतिक रोशन थे, उसमें sanjay dutt, प्रियंका चोपड़ा थी दोस्तों मेजर कैरेक्टर्स में। ऋषि कपूर के कैरेक्टर को हम भूल नहीं सकते, राउफ लाला का शानदार कैरेक्टर किया था। प्रोडक्शन हाउस था दोस्तों धर्मा प्रोडक्शन हाउस। फिल्म ने 2012 में दोस्तों 115 करोड़ का ह्यूज अमाउंट कलेक्ट किया था। और दोस्तों उस टाइम पे दर्शकों का कहना था कि ऋतिक इसमें हीरो नहीं है, वो इस फिल्म में एंटी हीरो है। अगर आप देखेंगे ऋतिक उसमें हर तरीके के जो गलत काम है उसमें इन्वॉल्व रहते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें अपने दुश्मन से मतलब कि कांचा चीना से बदला लेना होता है। तो ऐसे में जो sanjay dutt का कैरेक्टर था कांचा, उसको लोग आज भी याद करते हैं, यार इतना डेंजरस, ऐसे रावण की तरह कैरेक्टर था वो। तो बेसिकली जो ऑडियंस ने फिल्म देखी है वो दोनों के लिए देखी है, मतलब हमारे एंटी हीरो के लिए भी देखी है और Villain जो मेन गंदा वाला Villain जो वो कहते हैं ना एंटागनिस्ट, उसके लिए भी फिल्म देखी है। और बॉक्स ऑफिस पे कमाई तो इस फिल्म ने अच्छी करी ही करी दोस्तों, 115 करोड़। अगली फिल्म है दोस्तों 2013 की फिल्म जिसका नाम था धूम धूम dhoom 3। इसमें aamir khan ने जो कैरेक्टर किया था दोस्तों वो आज तक याद किया जाता है। आमिर बेसिकली वही एंटी हीरो बने थे यार, वो फिल्म में हर गलत काम कर रहे थे, फिल्म में डांस करके हमें एंटरटेनमेंट का डोज तो दे ही रहे थे और रोमांस भी कर रहे थे कैटरीना कैफ के साथ, लेकिन वो चोरियां भी कर रहे थे। तो हम उन्हें बेसिकली जो है हीरो की कैटेगरी में नहीं डाल सकते, वो बने थे Villain इस फिल्म में। लेकिन इस Villain ने ही सबका दिल जीता दोस्तों और बॉक्स ऑफिस पर फिल्म ने 284.27 करोड़ का ह्यूज बिजनेस कलेक्ट किया। और आज तक dhoom 3 की दोस्तों मिसालें दी जाती हैं, कहा जाता है कि aamir khan की ये सबसे अच्छी फिल्मों में से एक है। हालांकि उनसे और अच्छी फिल्में भी बन गई हैं जैसे कि दंगल, पीके, लेकिन dhoom 3 भी aamir khan के लिए ही याद की जाती है दोस्तों। सो आमिर सर इसी तरीके का एंटरटेनमेंट हमें जो है देते रहिए और जिस तरीके से आप Villain का कैरेक्टर निभाते हैं आगे भी हम चाहेंगे देखना आपको कि एक Villain बनकर आए आप। ए Villain, जब श्रद्धा कपूर फिल्म के ट्रेलर में हमारे माचो मैन दिखने वाले सिद्धार्थ मल्होत्रा को बोलती थी एक ए Villain, तभी पता चल गया था दोस्तों कि एक Villain फिल्म में ये कहीं ना कहीं है ना कुछ नेगेटिव शेड्स लेकर आ रहे हैं। अब जब फिल्म देखते हैं आप तो पता चल जाता है कि हाँ यार ये दोनों बेसिकली विलन्स हैं, जिंदगी के एंटी हीरोज हैं। यहाँ पर जो है रितेश देशमुख वो तो सबको मारते रहते थे और ये बेसिकली पहले मारते थे फिर सुधर गए थे लेकिन फिर दोबारा से मारने लग गए थे। तो ऐसे में दोस्तों अगर मैं बात करूं तो पब्लिक को यही देखना था, पब्लिक को देखना था कि स्मार्ट माचो हैंडसम डूड दिखने वाले हमारे सिद्धार्थ मल्होत्रा किस तरीके से Villain बनते हैं। रितेश देशमुख यार जिन्होंने हमें कॉमेडी फिल्म्स इतनी मतलब भरमार झड़ी की कॉमेडी फिल्म्स दी हैं, उन्होंने इतना बढ़िया इसमें Villain का कैरेक्टर किया था। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 105.6 करोड़ कमाए थे उस टाइम पे। 100 करोड़ की हिट हुई थी फिल्म और बहुत ही कम बजट में बनी थी फिल्म और मोहित सूरी की वन ऑफ द बेस्ट फिल्मों में से एक है दोस्तों। आपने देखी कि नहीं अभी तक? हाँ। Last but not the least दोस्तों, padmaavat. padmaavat एक ऐसी फिल्म आई दोस्तों जो कि कंट्रोवर्सी से घिरी हुई थी। इस फिल्म का हर जगह बैन हो रहा था, प्रोटेस्ट हो रहा था, फिल्म में डायरेक्टर को, एक्टर्स को जान से मारने की धमकी मिल रही थी, लेकिन इसके बावजूद 25 जनवरी 2018 को फिल्म होती है रिलीज और फिल्म में ranveer singh का जो अलाउद्दीन khilji का कैरेक्टर था वो सबके दिलों में बस जाता है दोस्तों। वर्ड ऑफ माउथ पब्लिसिटी जब फैलती है तो सब लोग ranveer singh की अदाकारी को देखने के लिए पहुंच जाते हैं सिनेमा घरों में और सिनेमा घरों में वो जाते हैं तो भाई इससे जो है प्रोड्यूसर डायरेक्टर्स को फायदा होता है। बेसिकली मल्टीप्लेक्स के ओनर या सिंगल स्क्रीन के ओनर्स को फायदा होता है। क्यों? क्योंकि टिकट बिकते हैं यार। इतने बैन, इतने प्रोटेस्ट के बावजूद फिल्म ने इतना अच्छा बिजनेस कर लिया है अभी तक। मतलब अगर मैं बात करूं तो मोटा-मोटा फिल्म ने 115 करोड़ का ह्यूज बिजनेस कर लिया है दोस्तों, और ये बहुत अच्छी बात है। और सब लोगों ने यही कहा है कि अगर फिल्म देखने जाओ आप भंसाली सर के लिए जाओ, दीपिका के लिए जाओ और, अ, शाहिद के लिए जाओ, पर साथ ही साथ रणवीर को देखना मत भूलना, क्योंकि रणवीर ने सुपर से भी ऊपर एक्टिंग करी है। तो दोस्तों ये तो थी कुछ फिल्में जिनके बारे में मैंने आपको बताया जिसके विलन्स बहुत ज्यादा स्ट्रांग थे और विलन्स ने ही दर्शकों का ध्यान खींचा। ऐसे में दोस्तों कुछ ऑनरेबल मेंशंस हैं वो आपको बताना चाहता हूं, जैसे कि अक्षय कुमार, अक्षय कुमार की फिल्म अजनबी। दोस्तों अजनबी में भी अक्षय कुमार को देखने के लिए लोग गए और उन्होंने जो अपनी एक्टिंग करी थी उसमें उसके दम पर वो पूरी फिल्म को खेल गए। अगला जो ऑनरेबल मेंशन है दोस्तों वो है राम जाने, shahrukh khan की अगेन एक फिल्म। और अगला जो है सैफ अली खान का ओमकारा। दोस्तों ओमकारा में भी उन्होंने जबरदस्त का काम किया था। सो दोस्तों ये तो थी एक एक्साइटिंग वीडियो आपके लिए। कैसी लगी आपको वीडियो नीचे के कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और आपकी फेवरेट फिल्म कौन सी है, आपका फेवरेट Villain कौन सा है इनमें से ऊपर से जो मैंने आपको बताया, नीचे का कमेंट सेक्शन प्लीज इस्तेमाल कीजिए। क्यों कीजिए? क्योंकि आप और मैं यूट्यूब की फैमिली का एक हिस्सा है, आप मेरे फैमिली मेंबर्स हैं, तो अपने फैमिली मेंबर की बात माने और सपोर्ट करें। And for more filmy update watch channel Filmy Yaara with me Rahul Bhoj.